Hello Dosto नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों अभी तक का सबसे ट्रेंडिंग स्टॉक जो आप लोग देखते आ रहे होंगे अधिकतर, जिसका नाम यस बैंक है, ठीक है। एक यस बैंक में और बड़ी न्यूज़ आते देखने को मिल रही है। अब इस न्यूज़ का हमें स्टॉक पे क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, क्या इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, ठीक है, ये चीज़ हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। वो न्यूज़ क्या है, क्या स्टॉक को पूरा जीरो कर देगी या मान लीजिए स्टॉक को ऊपर भागा देगी, ये इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को यही बोलूँगा, अगर आप लोगों ने हमारे Profit guru चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा हो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों ऐप स्टॉक और एंजल ब्रोकिंग का लिंक दिया है, एल आई ब्लू का भी लिंक दिया है, वहाँ पर जाइए, फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ Nifty bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। तो चलिए जो न्यूज़ है उसको कवर कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ। 24 मई लगभग पौने दो बजे का अपडेट है, मतलब आज ही के दिन का। यस बैंक को 81 बांड मामले में 25 करोड़ रुपए की पेनाल्टी से फिलहाल राहत। जानिए क्या है पूरा मामला। आप लोगों को पता होगा कि जब ये 25 करोड़ रुपए की पेनाल्टी का अनाउंसमेंट हुआ था सेबी के तरफ से, ये क्यों किया गया था? क्योंकि के जो बैंक है, बैंक के करीबन 2 से 3 ऐसे कर्मचारी थे जिन्होंने जो कस्टमर था, ठीक है, कस्टमर के पैसे को बिना पूछे इस रिस्की बॉन्ड में लगाया था, ठीक है। तो जिसके कारण सेबी ने इसकी जांच पड़ताल करते हुए, आरबीआई ने इसकी जांच पड़ताल करते हुए इनके ऊपर ये पेनाल्टी ठोकी थी। लेकिन अभी उसके फ़िलहाल उसको राहत मिली है, वो किस वजह से मिली है ये सब चीज़ें हम देखते हैं। देखिए यस बैंक को 81, ठीक है, एडिशनल टीयर 1 बॉन्ड मामले में फ़िलहाल राहत मिल गई है। सिक्योरिटी अफिलियर अगर हम बात करते हैं ट्राइब्यूनल, जिसे हम सेट के नाम से जानते हैं, ठीक है, एस ए टी ने मार्केट रेगुलेटर सेबी ने 25 करोड़ रुपए की तरह तरफ से यस बैंक पर पेनल्टी लगाने के फैसले पर अंतिम रोक लगा दी है। सेबी ने यस बैंक पर पेनल्टी लगाने के साथ ही इसे तीन अधिकारियों पर, देखिए तीन अधिकारी निकले ना, मैंने आप लोगों को बताया, तीन अधिकारियों पर जुर्माना थोपा था, ठीक है। इसमें से विवेक कवरन पर 1 करोड़ रुपए, आशीष नासा और जसजीत सिंह पर 50-50 लाख रुपए का जुर्माना लगाया था। तो आप लोगों ने ये तो देखी जुर्माने की बात, ठीक है, अभी रोक लगा दी गई है जो पेनल्टी इनको भरना था, ठीक है। अब देखिए मार्केट रेगुलेटर सेबी का आरोप था कि बैंक ने ग्राहकों के साथ धोखाधड़ी की है। मतलब बैंक की कंडीशन दोस्तों वैसे ही ख़राब है, देन उसके बाद भी दोस्तों अभी ये जो धोखाधड़ी वाला काम है वो उसके खुद के एम्प्लॉय, उसके खुद के एम्प्लॉय अभी भी कर रहे हैं। जब तो बैंक के मालिक ने ही धोखाधड़ी का काम किया था, ठीक है, कि बिना गवर्नमेंट के पूछे, जो गवर्नमेंट का रूल है कि किसी भी कॉरपोरेशन कंपनी को एक दायरे में ही लोन देना है, लेकिन उससे हट के इन्होंने लोन दिया, फिर वहाँ से रिकवरी नहीं हुई, बैंक की कंडीशन पूरी बिगड़ गई, बहुत सारे लोग लोगों का पैसा डूबा दोस्तों, ठीक है। ऐसे बहुत सारे व्यूवर्स होंगे जो अभी वीडियो देख रहे होंगे जिनका लाखों रुपया अभी भी इस बैंक में लगा होगा। फिर भी दोस्तों अभी भी आप देखिए इसमें धोखाधड़ी चल रही। तो हम यस बैंक के स्टॉक के ऊपर अभी भी कैसा भरोसा कर ले? सब बोल रहे हैं ये बारह रुपये का स्टॉक है, पंद्रह रुपये का स्टॉक पचास रुपये जाएगा, सौ रुपये जाएगा, कैसे जाएगा जब बैंक की कंडीशन ही दोस्तों इतनी बड़ी है जहाँ पर धोखाधड़ी का नाम आ रहा है, ठीक है। खैर ये आप लोगों के ऊपर है, मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। यस बैंक के सेकेंडरी मार्केट, ठीक है, सेकेंडरी मार्केट में एटी बांड की बिक्री करते हुए इसके रिस्क पैकेट की जानकारी ग्राहकों को नहीं दी। मतलब जिसका पैसा आप यूज़ कर रहे हैं अगर उसको आप जानकारी नहीं देंगे तो दोस्तों अगर उस पैसे को कुछ हो जाता है तो उसका फिर रिस्क कौन लेगा। देखिए अगर मान लीजिए उसका वो पैसा चलो चले भी जाता है तो वो तो बैंक के ऊपर ही केस ठोकेगा, ठीक है, बैंक को ही पैसा लौटाना पड़ेगा। अब बैंक का क्वार्टर फोर्थ का अगर आप रिजल्ट देखेंगे तो वो इतना प्रोविज़न भरा आया है, इतना बेकार आया है कि बैंक और अंदर घुस गया है, ऐसा लग रहा है बैंक रिकवर ही नहीं कर पाएगा। ये चीज़ें काफ़ी डिफ़िकल्ट देखने को मिल रही है। अब देखिए सेठ ने सेबी को अगले चार हफ्तों में इस मामले में अपना जवाब देने को कहा है। सेठ ने जिसने पेनाल्टी ठोकी थी उसने सेबी को अगले चार हफ्ते में इस मामले पर अपना जवाब देने को कहा है। इसके तीन हफ्तों के बाद यस बैंक को सेबी से जवाब पर अपना पक्ष पेश करना होगा। मतलब देखिए चार हफ्ते तो सेठ ने बोला है सेबी से, देन सेबी ने यहाँ पर तीन हफ्ते दिए हैं यस बैंक को अपने जवाब पेश करने को, ठीक है। इस मामले को अगली सुनवाई के लिए इकतीस जुलाई तक के लिए टाल दिया गया है। सेठ ने यस बैंक की पेनाल्टी पर अंतरिम रोक लगाते हुए कहा है कि अगर यस बैंक का पक्ष गलत साबित होता है तो यस बैंक के दो हफ्ते के भीतर पेनाल्टी चुकानी होगी। मतलब सेठ ने यहाँ पर सीधा सीधा बोल दिया है कि जो पेनाल्टी अभी रोक लगा दी गई है, ठीक है, लेकिन यस बैंक का पक्ष अगर गलत होता है तो डेफिनेटली जो 25 करोड़ रुपए की पेनाल्टी है दोस्तों, ठीक है, वो इसको दो हफ्ते के अंदर अंदर पे करनी पड़ेगी। अब ये बैंक के पॉकेट से ही पैसा जाएगा, ठीक है, बैंक और लॉस में जाएगा। बैंक के लिए तो दोस्तों अभी एक एक रुपये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि खाता धारकों को, को भी क्या देना है दोस्तों, जो एफडी कराए यस बैंक में उसको भी इंटरेस्ट देना है, ठीक है। अब बैंक की कमाई ही नहीं हो रही है, बैंक की तरफ कोई रुख ही नहीं कर रहा है, बैंक के ऊपर ये उल्टा काम वैसे ही हो रहा है और बैंक को इधर भी पैसा देना है। तो ये चीज़ें बैंक में क्या होती है, बैंक में एक पूरी तरीके से ट्रायंगल चीज़ें बन रही है, ठीक है। तो बैंक इसी चीज़ में गुथाती जा रही है, हम एक हिंदी भाषा में बोले तो, ठीक है।
अब देखिए सेठ ने क्यों लगाई अंतिम रोक। सेठ ने अपने आदेश में कहा है कि बैंकिंग रेगुलेशन एक्शन 1949 के तहत हमने पाया कि केंद्र सरकार ने मार्च 2020 में यस बैंक पर मोरेटोरियम लागू किया था। इसके बाद यस, यस बैंक का यस बैंक का एडमिनिस्ट्रेटर भी सरकार ने नियुक्त किया था। बैंक रेविनेशन की राह पर था और काफ़ी पैसा बैंक को रिवाइवल करने पर खर्च हुआ था। ठीक है, पेनाल्टी, पेनाल्टी पर अंतिम रोक को सही ठहराते हुए सेठ ने कहा, हमने यह भी पाया कि रिलेशनशिप मैनेजर पर कोई भी केस दर्ज नहीं है। पहली नज़र में ही सवाल ये है कि क्या ग्राहक को 81 बांड के रिस्क की जानकारी दी गई थी। इसके बाद ही बेहतर ढंग से जानकारी रिलेशनशिप मैनेजर से, से मैनेजर दे सकते हैं, लेकिन पू, इस पूरी प्रक्रिया में उन्हें शामिल नहीं किया गया है। वह दूसरी तरफ से प्राइवेट वेल्थ मैनेजमेंट टीम के सदस्यों को नोटिस भेजे भेजा गया और उन पर पेनाल्टी लगाई गई। मतलब यहाँ पर पूरा पूरी तरीके से देखिए, अगर देखें ना तो सेठ भी नहीं चाहता है कि हम इस बैंक से क्या ले, पेनाल्टी ले, क्योंकि बैंक की कंडीशन अभी लास्ट एक साल से धीरे धीरे सुधर के आई है। ठीक है, लेकिन जो इसके रिलेशनशिप मैनेजर है उनसे भी पूरी तरीके से जानकारी प्राप्त की जाएगी। अगर वो भी इस जानकारी में शामिल होते हैं, ठीक है, जो ग्राहक है उनको अगर ये चीज़ों का पता नहीं रहता है तो फिर डेफिनेटली सेठ को दोस्तों गवर्नमेंट के नियम के अकॉर्डिंग, सेठ के नियम के अकॉर्डिंग उनको फिर ये पेनल्टी वसूली करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें बैंक के लिए एक बार सही नहीं देखने को मिल रही। अगर ये वसूली होती है 25 करोड़ रुपए की तो बैंक की कंडीशन दोस्तों और नीचे जाते देखने को मिल सकती है। अब यहाँ पर देखिए, सेठ ने अपने आदेश के में आगे कहा, पहली नज़र में हमने पाया कि 81 बॉन्ड के बॉन्ड के रिस्क की जानकारी वेबसाइट पर दी गई है और इसकी जानकारी सबको थी, इसकी इसी को आधार बनाकर पेनाल्टी पर अंतिम रोक लगाई गई। मतलब एक छोटा सा इनको कुछ बोल सकते हैं कि थोड़ा सा कंफर्मेशन मिला है कि जानकारी सभी को थी, जिसके लिए दोस्तों ये पेनाल्टी को अभी रोक दिया गया है। अगर ये पूरा 100% कंफर्म हो जाता है तो फिर बैंक के लिए ये राहत भरी न्यूज़ होगी कि जो उसका फिजूल खर्चा था 25 करोड़ रुपए का वो रुक जाएगा। ठीक है, तो ये दोस्तों यस बैंक के लिए अभी एक प्रकार से देखा जाए ना तो बहुत बेकार न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है। बाकी अगर हम यस बैंक का परफॉर्मेंस देखें तो देखिए पेनाल्टी की जो न्यूज़ अगर आई है कि पेनाल्टी रोक दी गई है तो उससे थोड़ा यस बैंक के शेयर में हमें खुशी देखने को मिली, लगभग पौने चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। तेरह रुपये पिचासी पैसे के आसपास ये स्टॉक क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज था तेरह रुपये पैंतीस पैसे, सेम वही प्राइस पे स्टॉक ओपन होता है, हाई लगाता है चौदह रुपये दस पैसे और लो लगाता है तेरह रुपये तीस पैसे। मतलब लगभग देखा जाए तो पचा, पचास से साठ पैसे का मूवमेंट हमें देखने को मिला है। वॉल्यूम, वॉल्यूम की कंडीशन तो दोस्तों इतनी ही देखने को मिलेगी, तीस करोड़, क्या मालूम इसमें कितनी कितनी क्वांटिटी बाय हो रही है, तीस करोड़ क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड हुई है। बाकी बावन बिक का है, बावन बिक का लो आप देख सकते हो पाँच रुपये तक भी स्टॉक गया था। कहाँ स्टॉक सोलह सौ सत्रह सौ रुपये चल रहा था।
आप लोगों को नहीं पता ना तो आप देखिएगा पूरी हिस्ट्री। स्टॉक एक बार स्प्लिट हुआ था, 800-900 रुपये आया था, देन उसके बाद से ही स्टॉक में कंटिन्यूसली गिरावट आई और वो स्टॉक ही जो 1600-1700 रुपये पे चल रहा था, एक प्राइवेट बैंक में यस बैंक का नाम चल रहा था, लेकिन वो आज 5 रुपये पे क्या हो गया दोस्तों, एकदम समाप्त देखने को मिल रहा है। देन उसी के साथ साथ डिलीवरी पैटर्न देखिए, लगभग तैंतीस दशमलव अड़सठ परसेंट का क्वांटिटी देखेंगे, 9 करोड़ क्वांटिटी देखने को मिल रही है। क्या मालूम इसमें कैसी होप लगा के बैठे हैं इन्वेस्टर। बाकी कंपनी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हो, कितना बेहतरीन रिजल्ट हमें देखने को मिला है मार्च का। अगर इतना प्रॉफिट होता तो यस बैंक आज कहाँ पर होगा होता, लेकिन बैंक की ऐसी कंडीशन बिल्कुल भी नहीं है। बाकी चीज़ें तो आप लोगों को कोई दिखाने की ज़रूरत नहीं कि चार्ट ऐसा इतने दिन में इतना रिटर्न दिया, क्योंकि ये स्टॉक तो दोस्तों बिल्कुल इग्नोर करने के लायक है। अगर आप लोगों को इन्वेस्टमेंट करना है ना तो मैं बोल रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा आप इसमें हज़ार क्वांटिटी डाल के बैठ जाइए। मैं तो बोल रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार भी नहीं, सौ क्वांटिटी डाल के बैठ जाइए। जिस दिन ये स्टॉक दोस्तों सौ रुपये के ऊपर जाएगा ना, उस दिन ही मैं स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करूँगा। सौ रुपये के पहले मैं इन्वेस्टमेंट करूँगा ही नहीं, क्योंकि मुझे अभी पता ही नहीं कि स्टॉक में सौ रुपये तक का भी पोजीशन देखने को मिल रहा है या नहीं। ठीक है, तो ये एक बड़ा सा अपडेट था। जितना इस स्टॉक से दूर रहोगे वो आप लोगों के लिए उतना सही रहने वाला है। ठीक है, तो ये एक बड़ा सा अपडेट था यस बैंक के ऊपर। अब हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलेंगे, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।